Hello everyone, creating an inclusive school paper का जो टॉपिक है difference between integrated education and inclusive education, उस पर आज हम लोग यह नोट्स देखने वाले हैं। इस नोट्स का जो इंग्लिश है, सॉरी जो इस, इस नोट्स का जो हिंदी है वो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है, आप प्लेलिस्ट में जा करके वहाँ से चेक कर सकते हैं। हिंदी में इस टॉपिक का नोट्स अपलोडेड है। और जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को Subscribe भी कर ले, क्योंकि इस चैनल पर आपको b.ed रिलेटेड सारे नोट्स हिंदी एंड इंग्लिश में मिलते हैं। चलिए वीडियो आज को शुरू करते हैं। Difference between integrated education and inclusive education. तो शॉर्ट में बता दें कि इंटीग्रे-, integrated education क्या होता है कि उसमें सभी तरह के स्टूडेंट्स आ जाएंगे, जो नॉर्मल जो जनरल स्टूडेंट्स होते हैं और जो एक जो डिसेबल और रिटार्डेड स्टूडेंट्स होते हैं, जो दिव्यांग हो सकते हैं, मंदबुद्धि वाले हो सकते हैं, वो भी क्या होता है कि वो आते हैं। तो Integrated education, और इस एजुकेशन में क्या होता है कि जो करिकुलम डिज़ाइन होता है या जो स्कूल बिल्डिंग्स होता है वो सभी के लिए समान होता है। कोई स्पेशल तरीके से स्पेशल केयर डिसेबल बच्चों के लिए वैसा कुछ प्रॉपर केयर उनके नीड के अकॉर्डिंग डिज़ाइन करना करिकुलम को, वैसा कुछ भी नहीं किया जाता है। बस एक समान रहता है जो सभी को फॉलो करना होता है। वहीं अगर इन-, Inclusive Education का बात करें तो उसमें सभी स्टूडेंट्स तो होंगे, जनरल स्टूडेंट्स भी होंगे, डिसेबल्ड स्टूडेंट्स भी होंगे, लेकिन Inclusive Education में क्या होता है कि डिसेबल्ड चिल्ड्रन जो रिटार्डेड स्टूडेंट्स हैं उन पे स्पेशल केयर किया जाता है। जो करिकुलम का डिज़ाइन होता है वो स्पेशल बच्चों को देखते हुए ही ध्यान में रख करके उसको बनाया जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए स्कूल का बिल्डिंग जो होगा, ठीक है, स्टेयर्स जो होंगे वो प्रॉपर तरीके से उन्हीं बच्चों के बारे में सोच करके ओवरऑल बनाया जाएगा, ताकि वैसे बच्चों को भी किसी तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। स्पेशल टीचर्स रखे जाएंगे जो प्रॉपरली ट्रेंड होंगे उसी चीज़ के लिए। ओके, तो शॉर्ट में इतना था। अब हम लोग देखते हैं डिफरेंस क्या है। तो टेन पॉइंट्स हम लोग देखने वाले डिफरेंस कि क्या बेसिक डिफरेंस होता है integrated education and inclusive education में। तो पहला है, in integrated education students with special needs are allowed to read and write only with general students, while in inclusive education special facilities are also provided along with the permission to study among themselves. Integrated education में क्या होता है नॉर्मली कि जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं और जो जनरल स्टूडेंट्स हैं साथ में पढ़ने का तो मौका मिलेगा, साथ में सब एक साथ ही पढ़ेंगे, पर वो प्रॉपर केयर नहीं किया जाएगा। वहीं अगर हम Inclusive Education को देखें तो स्पेशल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किया जाता है सब, सभी स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को, साथ ही साथ कि वो जो जनरल स्टूडेंट के साथ पढ़ रहे हैं। ओके, तो एक अलग तरीका का जो इन्वायरमेंट उनको प्रोवाइड किया जाता है। सेकेंड है, in the integrated education system there is no change in the curriculum for students with special needs. Integrated education में क्या होता है कि जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं उनके लिए करिकुलम में कोई अलग तरीके से परिवर्तन नहीं किया जाएगा। जो टीचिंग मेथड्स यूज़ किया जा रहा है जनरल स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए, उसी तरीके से उन बच्चों को भी पढ़ाया जाएगा। तो कहीं ना कहीं डिफिकल्टी तो फेस करना पड़ सकता है स्पेशल नीड्स वाले को, प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। वही अगर हम दूसरे तरफ बात कर लें Inclusive Education सिस्टम में, तो changes are made in the curriculum so that students with special needs are helped as well as there is no harm to the general students. मतलब कि हमारे जनरल स्टूडेंट्स को भी कोई हार्म ना हो और जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं उनका हेल्प भी हो जाए, तो उस तरीके से करिकुलम को डिज़ाइन किया जाता है। फिर नेक्स्ट है, थर्ड है where integrated education is teacher centric the same inclusive education is student centric. Integrated education में क्या होता है, टीचर सेंटर्ड होता है, और inclusive education में ये स्टूडेंट सेंटर्ड होता है। फोर्थ है in integrated education there are no teachers train to teach students with special needs. मतलब कि जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं उनको पढ़ाने के लिए कोई अलग से स्पेशल उन्हीं के अकॉर्डिंग ट्रेंड टीचर नहीं होते हैं। नॉर्मल जो जनरल स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए टीचर होते हैं बस वो उतने ही ट्रेंड होते हैं। Rather teachers there are superficially trained to teach students with special needs. जबकि क्या हो, टीचर जो होना चाहिए क्या होना चाहिए, स्पेशल नीड्स के लिए अलग से होना चाहिए। But in inclusive education arrangements are made for specially trained specially trained teachers. Train train दोबारा हो गया, सॉरी। तो inclusive education में क्या होता है कि स्पेशली जो ट्रेंड टीचर्स होते हैं उसी पर्पज़ के लिए, स्पेशल बच्चों के लिए, उनके नीड्स के लिए, उन्हीं के अकॉर्डिंग वो टीचिंग मेथड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो वो ऐसे बच्चे होते हैं। उसके बाद है फिफ्थ है under integrated education the structure and infrastructure of universities are not friendly to students with special needs. Integrated education का बात करें अगर हम, तो जिस तरीके से एक नॉर्मल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है किसी भी यूनिवर्सिटीज़ का, कॉलेज का, स्कूल्स का, ठीक है, वो उसी तरीके से होता है। वो स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को देख करके, डिसेबल्ड वाले बच्चों को देख करके उसको तैयार नहीं किया जाता है। But in inclusive education the design and infrastructure of the school is made according to the students with special needs. यहाँ पे स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को देखते हुए इंफ्रास्ट्रक्चर को तैयार किया जाता है। इस वजह से इसका कॉस्ट भी ज़्यादा होता है वैसे बिल्डिंग्स को बनाने में। सिक्स है there is no system of doctors and psychologist in integrated education but there is an inclusive education. Integrated education में किसी जगह के स्पेशल डॉक्टर्स या साइकोलॉजिस्ट नहीं होते हैं, स्पेशली साइकोलॉजिस्ट तो नहीं होते हैं, ठीक है, डॉक्टर्स हो सकते हैं, साइकोलॉजिस्ट नहीं होते हैं। जबकि वहीं अगर inclusive education का बात करें तो वहाँ पे उन सभी बच्चों के लिए स्पेशल साइकोलॉजिस्ट, काउंसलर्स वगैरह सब कुछ होते हैं। सेवेंथ है special needs students require more attention but no such arrangement is made for them in the integrated education system. Integrated education system में जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे होते हैं उन पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है, पर ऐसा कुछ किया नहीं जाता है। उनको नॉर्मल जनरल स्टूडेंट्स के तौर पे ही उनको पढ़ाया जाता है। But in the inclusive education system the needs of the students are kept in mind. उनका क्या नीड्स है उनको ध्यान में रख करके उनके प्रति जो रिएक्शन होता है टीचर्स का वो किया जाता है। उसके बाद है एट पॉइंट है in the absence of trained teachers in the integrated education system students are not able to get effective education. अगर integrated education system में अगर स्पेशली ट्रेंड टीचर्स नहीं होंगे उस स्पेशल नीड्स वाले बच्चों के लिए तो वो एक इफेक्टिव एजुकेशन नहीं होगा, ठीक है। But they are effectively taught by trained teachers in inclusive education. उसी जगह पर अगर हम लोग अगर inclusive education का बात कर लें तो वहाँ पे प्रॉपरली ट्रेंड टीचर्स होते हैं मौजूद।
नाइन्थ है, in the schools providing integrated education the structure of the school is not friendly to the students but due to which they have to face many problems. जो Integrated education सिस्टम है उसमें क्या है कि जो स्टेयर्स होता है, सीढ़ी होता है, तो वो सब कुछ डिज़ाइन किया जाता है नॉर्मल जनरल स्टूडेंट्स को देखते हुए, ठीक है। बिल्डिंग्स होता है उसमें लिफ्ट नहीं हो सकता है, ठीक है, जो रेलिंग्स होता है वो नहीं हो सकता है। तो उस तरीके से क्या होता है कि डिज़ाइन किया जाता है नॉर्मल जनरल स्टूडेंट्स को देखते हुए। लेकिन वहीं अगर हम बात कर लें Inclusive Education में, तो वहाँ पर स्पेशल नीड्स को देखते हुए, डिसेबल बच्चों का नीड्स को देखते हुए अरेंजमेंट किया जाता है, ठीक है। स्टेयर्स की जगह पर लिफ्ट का सुविधा कराया जा सकता है, व्हील चेयर्स का सुविधा किया जा सकता है। टेंथ है, integrated education does not cost much. जो Integrated education होता है उसमें कोई बहुत ज़्यादा कोई खर्चा नहीं होता है, क्योंकि उसमें कोई स्पेशल इक्विपमेंट्स का यूज़ नहीं किया जाता है, ठीक है। टीचिंग मेथड्स अलग नहीं इस्तेमाल किया जाता है, तो बिल्डिंग्स वैसा नहीं होता है, तो ज़्यादा कॉस्ट नहीं पड़ता है। उसी जगह अगर हम बात कर लें Inclusive Education का, तो उसमें कॉस्ट ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि उसमें ट्रेन टीचर्स चाहिए, डॉक्टर्स चाहिए, साइकोलॉजिस्ट चाहिए, स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए उनके अकॉर्डिंग, तो इस तरीके से ज़्यादा खर्चा पड़ता है। तो ये कुछ बेसिक टेंथ डिफरेंसेस थे integrated education and inclusive education में। तो उम्मीद करते हैं ये नोट्स आपको पसंद आई हो। तो वीडियो को Like करें, Channel को Subscribe करें और अपने दोस्तों के पास भी इसे ज़रूर शेयर करें। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।